जब सत्धा की ताकत के समने, सवाल कमजोर पढ़ जाएं, तो आवाज बुलन्द करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद है तेरे। नहीं उसकार, बोल कि लब आजाद है तेरे। मैं अभिसार शर्मा और कारक्रम शुरू करने से पहले एक बार फिर आप सबसे मेरी अपील कि मेरे इस कारक्रम को अपने एक नहीं दो नहीं पांच-पांच कॉन्टाक्ट्स के साथ सबसे पहले मैं आपको ये तस्वीर दिखाना चाहता हूँ ये हैं रिपब्लिक के संपादक अरनब गुस्वामी और तलोजा जेल से रिहा होने के बाद इनके हावभाव देखी हुजूर्ण हावभाव से ऐसे लग रहा है जैसे कोई राजनेता चुनावी राली करने आया है इस हावभाव से कभी कहीं पर भी पता चल रहा है कि ये शक्स एक पत्रकार है आज इनके चाटुकार ये कह रहे हैं कि अरनब गोस्वामी एक राश्ट्री आइकन हो चुका है एक राश्ट्री हीरो है तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि जिस शक्स को सत्तारूर भारती जनता पार्टी का आशिरवाद हो जिस शक्स के पीछे पूरी फौज खड़ी हो भारती जनता पार्टी की देश के सबसे ज़्यादा ताकतवर शक्स आमिट शाह का जिसके सिर पर आशिरवाद हो वो राश्ट्री हीरो कहां से हो गया हीरो तो वो होता है जो सत्ता से सवाल करता है बताईए ना सुषान सिंग राश्पूत के बारे में आप लगातार कहते रहे कि उसकी हत्या हुई है हत्या हुई है एक रिया चकरवर्ती नाम की लड़की की जिंदगी बरबाद कर दी तुमने अब दो सरकारी संस्था ये कह चुकी है कि हत्या नहीं है इसमें कोई फाल प्ले नहीं है एमस की रिपोर्ट जो कि एक सरकारी संस्था है और सी-बिया ऐ की रिपोर्ट जिसने कह दिया कि सुषान सिंग राश्पूर्ट के बैंट रांजक्शन में कोई दिक्कत नहीं है आज जब ये शक्स इस तरह से हाथ हिलाकर बाहर आ रहा है और मंदे मातरम के नारे लगा रहा है तो इससे जदा हास्यास्पत कुछ हो नहीं सकता है मगर ये रिहा क्यों हुआ ये रिहा इसलिए हुआ क्योंकि सुप्रीम कोट ने उसे अंतरिम बेल दी है जी हाँ अंतरिम बेल दी है रिहा नहीं हुआ है अनवाए नायक स्यूसाइट केस में ये आदमी रिहा नहीं हुआ है दोश्मुक्त नहीं हुआ है इसे सिर्फ अंतरिम बेल मिली है लिहाज़ा अपनी पीट मत थप थपाईए अपने आपको हीरो मत बताईए आप हीरो नहीं ह आप अभी भी accused हैं आप अभी भी आरोपी हैं इतना कहने की शर्म कीजे जो इसके propaganda machinery है मगर मैं सुप्रीम कोट की बात करना चाहता हूँ और मैं तारीफ करना चाहता हूँ सुप्रीम कोट ने क्या कहा आपके screens पर Justice चंदरशूर ने कहा कि जब जब राज सरकारें अपने कागरिकों की उन व्यक्तिकत लोगों की रक्षा करने के लिए बहुत ही खुबसूरत विचार आपके Justice चंदरशूर और मैं सलाम करना चाहता हूँ आपके इन बयानों की लिए मगर Justice चंदरशूर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या हमारे समाच के दोहरे माबदंड ह सिदीक कपन और इसके दो और साथी किरा के ये पत्रकार जो आपके स्क्रीन्स पर हैं पांच अक्तूबर से जेल में हैं और इनके खिलाफ वो धारहें लगा दी हैं उत्तरपदेश सरकार ने जो आतंकवादियों के खिलाफ लगाई जाती हैं क्या आप जानते हैं कि इस शक इसली अदालत में जाहिए इनके खिलाफ अदालत ने वो धारहें लगा दी जो आतंकवादियों के खिलाफ लगाई जाती हैं अब इन दो चहरों पर गोर कीजिए देखिए मैं ये मिसालें आपके सामने पेश कर चुका हूं मगर मजबूर हूँ दो बारा उसे पेश करने क लिए क्योंकि कल जो सुप्रीम कोर्ट ने अब्सरवेशन की हैं जो बहुत ही खुबसूरत बाते उन्होंने कही हैं उसकी प्रिश्ट भूमी में बाते कहनी बहुत ज़रूरी है ये दो चहरे वरवरर आओ और स्टैन स्वामी स्टैन स्वामी इतनी से इलतजा कर रहे हैं अ कराएं एक स्ट्रॉ के लिए बीस दिन का वक्त तेरासी साल का एक कवी एक समात सेवी बताएए ने जस्टिस चंदर चूड फर्ख क्यूं है एक सिद्धिक कपन और एक अर्णबगो स्वामी की बीच में या एक स्टैन स्वामी तेरासी साल का एक शक्स जिसके खिलाफ जिस वरवर राओ उनकी हालत इतनी बुरी है कि परिवार को ये पता चला कि उन्होंने अपने बिस्तर में पिशाब कर दिया है उनके साथ जब उनके परिवार की विडियो कांफरेंसिंग हुई तो वो उनका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका था उनके मुद्दे को लेकर जब मैं हाथ जोड़कर आपसे प्रारतना कर रहा हूँ कि क्या इन लोगों का क्या इन लोगों में और जिस शक्स को रिहा कर दिया गया है जो अंतरिम बेल पर है रिहा नहीं माफ कीजेगा अंतरिम बेल पर है क्या उनमें फर्ख है क्योंकि जहां तक मुझे पता है सुदा भार अब गुस्वामी है भारती जनता पार्टी का पिछलगू ये लोग जेल में हैं इन पर बहुत कड़ी-कड़ी धाराएं लगा दी गई हैं सुदा भारदवाच की भी तबियत लगातार बिगड रही है वो महिला जिसने जमीन पर जाके जो अमरीका में चाहती तो वहां रह सक रहा है मैं आज आपसे सिर्व इतनी प्रारतना कर रहा हूं कि फर्ख क्यों मैं उम्मीद करता हूं कि आपने जो ये एहम बयान दिया है इसके बाद सुरतहाल बदलेंगे बदलेंगे गुजरात के अंदर एक धवल पटेल के खिलाफ देश-द्रोग का मुकदमा कर दिया ज उसने सिर्व इतना लिखा होता है कि वजय रुपाणी के कामकाधस्छे आला कमान खुश नहीं है इसलिए उन्हें हटाया जा सकता है सेडिशन का मामला लगा दिया जाता है और वो माफी मांगता है तब जाके उसकी रहाई होती है ये हकीकत है ये फर्ख है धवल पटेल ए उसी तरफ एक अरणब को स्वामी के बीच में यह जो फर्ख दिखाई दे रहा है ना मिलोड्स मुझे उस पर आपती है आपने बहुत खुबसूरत बात कई और आपने और भी कई अच्छे अच्छे बात ही कई आप से जब पूछा गया रिपब्लिक चानल के बारे में तो आपने कहा मैं वो चानल नहीं देखता बिल्कुल क्यों देखेंगे आप कोई भी जिसे कहते ना सब भे इनसान जिसका मानसिक संतुलन ठीक है उसे इस तरह के गोदी मीडिया चानल सको बिल्कुल नहीं देखना चाहिए मगर फिर आपने ये भी कहा कि अगर आपको कोई चीज पसंद नहीं है तो उसे मत देखे बिल्कुल मत देखे मगर वही बात तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आपको उमर खालिद की कोई बात नहीं पसंद देखे तो उसे मत सुनिये क्या आपके पास प्रमान है कि उसने जो कहा उससे दिल्ली के दंगे शुरू हो गए अल्बत्ता इन तीन चेहरों पर गोर कीजिए कपिल मिश्रा अनुराग ठाकुर प्रवेश साहिब सिंग इन्हों ने चुनावों के दौरान और इस कपिल मिश्रा ने तो पुलीस की मौजूदगी में कहा था कि अभी तो ट्रम्प है इसलिए हम कुछ नहीं कर रहे हैं ट्रम्प एक बार चला जाएगा तो आप भी हमें नहीं रोक पाएंगे और इसके तुरन बाद वाटसाप बनते हैं इंडिन एक्सप्रेस की इस खबर के मताबक वाटसाप ग्रूप्स बनते हैं जिसमें अवाहू का अदान प्रादान होता है जूट का प्रचार प्रसार होता है दिल्ली में दंगे हो जाते हैं जिनमें कम से कम साट लोग मारे जाते हैं इस आदमी का नाम चार्टशीट तक में नहीं है और दूसी तरफ उमर खालिद को बंद कर दिया है गया है जेल में उन धाराओं में जो आतंगवादियों के खिलाफ लगाई जाती है इस खबर के मताबिक उमर खालिद को उनकी परिवार से मिलने की अजाज़त तक नहीं है स्टीट सरकार हैं अपने नागरिपों पर किस तरह का अथ्याचार करती है मेलाड ये उसकी मثال है आपने जो कहा ना कि अगर राज जो है अपने नागरिकों पर अत्याचार करेंगी तो हम उन्त के लिए खड़े हैं ये धेरो मिसाले आपके सामने हैं सिदीक अपन वरवरे राओ, स्टैन स्वामी सुदा भारदवाज बताईए ना ये फर्ख क्यों मिलोड्स और सिर्फ जस्टिस चंदरशूर ने नहीं चीफ जस्टिस बोब्डे ने कहा था और क्या कहा था मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूं चीफ जस्टिस बोब्डे ने रिपब्लिक टीवी के बारे में ये बयान दिया था 26 अक्तूबर को देखे रिपोर्टिंग में जिम्मेदारी भरा रवया होना चाहिए ये जस्टिस बोब्डे ने कहा था मामला उस वक्का है जब जस्टिस बोब्डे ने तब्लीकी जमात वाले मामले में कहा था कि मीडिया के चैनल्स जो है वो विचारों की अभिव्यक्ती का बेजा इस्तमाल कर रहे हैं उसका गलत इस्तमाल कर रहे हैं ये कहा था उन्होंने इन चैनल्स के बारे में आगे और सुनिए क्या कहते हैं जस्टिस बोब्डे आपके सामने फ्रैंक्ली स्पीकिंग इन चैनल्स के जरिये समाज में पैदा किया जा रहा है वो नहीं होना चाहिए ये बात किसी और ने नहीं चीफ जस्टिस बोब्डे ने कही थी तो जस्टिस चंदरचूर और चीफ जस्टिस बोब्डे ये आपके शब्द हैं ये मेरे शब्द नहीं है इन चैनल्स के बारे में और ये चैनल्स फिर, ये आंकर्स फिर, ये संपादक फिर आन एर पहुंच कर प्राइम टाइम में बैठ कर उसी तरह का समबाद करेंगे उसी तरह का जहर गोलेंगे क्योंकि जिस बीजेपी के चाटुकार को अनवाय नायक मामले में अंतरिम बेल मिल गई है इसी ने लॉकडाउन के दोरान जब गरीब मजदूर इखटा हुआ था मुंबई में एक स्टेशन के बाहर कहा था कि ये भाड़े के टटू है ये भाड़े के अभिनेता है जो इने जिन्हें आल आया गया है पालगर लिंचिंग्स में इसने ये तक कह दिया था कि अब इन लिंचिंग्स के बाद सोनिया गांधी इटली में फोन करके बोलेगी कि देखो मैंने साधु मरवा दिये बिगैर किसी प्रमाण के और आज तक ये प्रमाण नहीं दे पाएं मगर ये क्या प्रमाण देगा इसने तो ये कहा था कि दाओद इब्राहिम जो है वो है सुशान सिंग राश्बूत के हत्या के पीछे मगर जब पता चला जिस संदीब सिंग आपके स्क्रीन्स पर ये संदीब सिंग जब पता चला कि संदीब सिंग के तालुकात जो हैं वो भारती जानता पार्टी के साथ हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी पर जो फिल्म बनी थी ना पी-म नरेंद्र मोदी उसका प्रड्यूसर था ये संदीब सिंग कई तस्वीरों में ये देवेंदर फड़नवीस के साथ था ग्रेह मंत्री आमिश शाह के साथ भी दिखाई देता है तो फिर उसके बाद दाउद की थियोरी गायब हो गई क्योंकि संदीब सिंग के तालुका आते हैं दाउद इबराहिम से की थे पर बाद में संदीब सिंग पर हमला नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसके रिष्टे तो बीजेपी के साथ हैं और बात वहानी खत्म होती तुमने कहा पूरा ड्रग सिंडिकेट है ड्रग काटिल है श्रद्धा कपूर दिपिका पाड़कून ये तमाम लोग जो हैं उन्हें उच्टाच के लिए बुलाया गया उन पर हमला किया गया पुरजोर हमला किया गया मगर उस पूरे मामले का नतीजा क्या हुआ उसका नतीजा ये हुआ कि एक सुशान सिंग राजपूत बदनाम हो गया और कोई नहीं क्योंकि सुशान सिंग राजपूत की मृत्यू का मामला हत्या नहीं थी ये किसी और नहीं नहीं एम्स ने इस बात की तज़्दीक कर दी इन्होंने जो पूरा प्रॉपगांडा चलाया था रिपाब्लिक चैनल जैसे न्यूस चैनल्स ने रिपाब्लिक टीवी जैसे न्यूस चैनल्स ने वो सब धराशाई हो गया वो सब खत्म हो गया फिर लोग समाना अंतर लेवल पर क्या कर रहे थे महाराज सरकार को target कर रहे थे सोनिया गांधी को target कर रहे थे क्योんकि यह सुपारी उन्हें मिली हुई थी और ऐसे लोग कुछ लोगों के मुताबिक national heroes हैं तो जो लोग इन्हे national heroes समझते ना उन पर तरस आता है मुझे क्योंकि ऐसे लोगों ने अपने channels पर सिवाए जूट बोलने के, सिवाए नफरत फैलाने के कुछ नहीं किया और यही सीख आप उन चैनल्स के जरीए अपने बच्चों को दे रहे हैं मैं फिर यह बात दोहरा रहा हूँ क्योंकि मुद्दा हमारे बच्चों का है जब आप वो जहर देखते हैं ना उस जहर का परचार प्रसायर आपके ड्रॉइंग रूम्स में होता है और वही जहर और वही गंदगी आपके बच्चे सीखते हैं मुझे उम्मीद है कि माननी सुप्रीम कोर्ट ने जो खुबसूरत और बहतरीन बाते कही है मुझे उम्मीद है कि जो अनिनागरिक इस वक्ट जेल में है उनके साथ इंसाफ होगा राज सरकारें जो इनके साथ नाइंसाफी करती हैं अब सुप्रीम कोर्ट का ये बयान चाहे जस्स जंदरचूर ने जो कहा हो या इससे पहले चीफ जस्स बूबडे ने जो कहा है ये तमाम बयानात जो है ये जो तमाम फैसले हैं वो नजीर साबित होंगे वो मिसाल साबित होंगे उन लोगों के लिए जिनके पीछे भारती जहता पार्टी का हाथ नहीं है जिनके मामले को आगे पहुचाने के लिए महंगे महंगे वकील नहीं है मैं उम्मीद करता हूँ उनके साथ इंसाफ होगा मगर उम्मीदे हैं उम्मीदों का क्या अब इसार शर्मा को दीजे जाज़त नमस्कार